Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही चटपटा सा और झटपट सा बनने वाला ये नाश्ता, जिसे बनाना बहुत ही आसान होता है और आपने बहुत सी चाटें ट्राई करी होंगी मार्केट में, घर में बनाया होगा, बट I am sure आपने इस तरह की चाट कभी ट्राई नहीं किया होगा आपने। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ, और अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो सबसे पहले हम लेंगे फ्राइड चूरा। इसे, इसका वीडियो मैंने आगे बनाकर डाला है, इसे कैसे बनाना है। और फिर मैंने लिया है chana masala. यूजुअली अगर आपके घर में जो चने की सब्ज़ी बनती है उसका भी पानी सुखाकर आप यूज कर सकते हो, पर इसे मैंने कैसे बनाया है इसका वीडियो मैंने आगे डाला है, तो आप देख लेना। तो चलिए सबसे पहले चूरा फ्राई कर लेते हैं। तो इस तरह से आपको डालना है एक पैन में मस्टर्ड ऑयल, और फिर आप उसमें डाल देना स्लाइस कट अनियन, और इसे हम फ्राई होने देंगे। और जब ये इस तरह से फ्राई हो जाए तो इसमें आपको डाल देना है चूरा। चूरा या पोहा आप जो बोलो, हमारे यहाँ चूरा ही बोलते हैं, बहुत सारे जगहों पे इसे पोहा बोलते हैं। तो इस तरह से आपको फ्राई कर लेना है और इसमें बिल्कुल एक चुटकी के करीब आप नमक डाल दो और फिर इसे कंटिन्यूसली चलाते हुए इसे फ्राई कर लेना है और बस फिर चूरा बिल्कुल रेडी है। तो अब हम बनाएंगे चना। यहाँ पे मैं चने की सब्ज़ी नहीं बना रही हूँ, नॉर्मली बिल्कुल चाट के लिए बिल्कुल झट मतलब जल्दी से बनने वाला chanamasala बना रही हूँ। तो इसमें आपको डालना है एक से दो चम्मच मस्टर्ड ऑयल, और फिर उसमें डाल देंगे हम प्याज, और फिर उसे एक से दो मिनट फ्राई होने देंगे। और फिर उसमें डाल देना है आपको चना। और फिर बस आपको चना, चने को भी एक से दो बार चलाना है, ज़्यादा इसे फ्राई नहीं करना है। और फिर हम इसमें डाल देंगे टमाटर, इसे भी एक से दो बार चलाएंगे। और फिर इसमें डाल देंगे सारे मसाले, हल्दी, काले मिर्च, जीरा पाउडर और थोड़ा सा मिर्च पाउडर, सब कुछ हाफ हाफ टी स्पून के करीब डालें, ज़्यादा मसाला नहीं डालना है क्योंकि चना भी ज़्यादा मैंने नहीं डाला है। तो फिर इन सबको अच्छे से मिक्स कर ले और एक से दो बार चलाएं ताकि मसाला अच्छे से कुक हो जाए। और फिर इसमें हम डालेंगे नमक और फिर पानी डाल दें। पानी ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि फिर उसे हम सुखाएंगे तो चने के ही अकॉर्डिंग पानी डालें ताकि चना अच्छे से गल जाए। और फिर इसे हाई फ्लेम पे कुक करेंगे और फिर एक सीटी आने के बाद लो फ्लेम पे कुक करेंगे। और फिर इस तरह से आपको पानी को सुखा देना है जब प्रेशर निकल जाए तो। और ये देखिए पानी अच्छे से अब सूख रहा है, तो पूरे पानी को सुखा देना है। ये देखिए पानी ऑलमोस्ट सूख चुका है इसका।
इस तरह से। तो chanamasala बिल्कुल रेडी है। तो अब आगे की जो भी इंग्रेडिएंट्स है वो मैं आपको बताती हूँ। तो इसमें चाहिए हमें मिक्सचर, टमाटर चॉप्ड और फिर हरी मिर्च। इसे आप स्किप भी कर सकते हैं अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हो तो। और फिर चाहिए हमें प्याज, इसे भी चॉप कर लें। फिर चाहिए हमें नींबू, थोड़ा सा खट्टापन चाहिए तो उसके लिए। तो ये हो गए सारे इंग्रेडिएंट्स। तो अब हम डालेंगे चना chanamasala. आप जितने लोगों के लिए बना रहे हैं आप अलग-अलग मतलब भी बना सकते हैं, मैं एक ही जगह बना रही हूँ। तो इस तरह से अब हम मैं डाल दूँगी इसमें चूरा। चूरा आपको जितना डालना, मैंने ज़्यादा चूरा फ्राई किया था तो उसे मैं स्टोर करके रख लूँगी फिर अगली बार चाट बनाने के लिए। और फिर इसमें डाल दें मिक्सचर और फिर डाल दें टमाटर। फिर हम डालेंगे इसमें प्याज और हरी मिर्च और इसमें नींबू जो काटा था मैंने उसे निचोड़ दूंगी इसको। और बस फिर chanachaat बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए। तो इस तरह से आप इसे सर्व करें और इस तरह से इसे मिक्स कर लें और मिक्स करके इसे एंजॉय करें। आप शाम में ये झटपट से बन जाता है तो आप इसको ज़रूर ट्राई करिए, ये बहुत टेस्टी बनता है। और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसा लगा। और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत thank you और सब्सक्राइब करना प्लीज़ ना भूलिएगा।